नमस्कार, आपका स्वागत है अर्चना हिडन रेसिपी में। आज चलिए वीकेंड स्पेशल बनाते हैं मुंबई स्टाइल pav bhaji. सबसे पहले मैं ले ली हूँ सारी सब्जियाँ और कट कर दी हूँ। देखने में ही कितना सुंदर लग रहा है। इसी के साथ मैं सारे खड़े सब्जियों को कुकर में डाल दी हूँ। गोभी, आलू, टमाटर, गाजर। टमाटर मैं दो ही डाली हूँ और उबाल दी हूँ दो सीटी आने तक। कढ़ाई ली हूँ, कढ़ाई में ऑयल के साथ बटर भी डाली हूँ ताकि बटर जले नहीं। और ये बहुत आराम से बिना तवा का और बहुत टेस्टी घर पे ही बन जाता है। और आज धन त्रयोदशी भी है तो बहुत जल्दी जल्दी काम को निपटाना है, तो ये आसान सी रेसिपी वीकेंड पे आप ज़रूर बनाएं, बाज़ार जैसी pav bhaji. तो रखता है। मैं हाफ टी स्पून इसमें जीरा डाली हूँ। इसी के साथ अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दी हूँ। अगर ये वीडियो ज़रा से भी अच्छी लगती हो, थोड़ा सा भी कनेक्ट कर पाते हो हमसे अर्चना हिडन रेसिपी से, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये आपके लिए भी मैं बिजी शेड्यूल से ही टाइम निकाल के स्पेशल डिश बनाती हूँ। ये हरी मिर्च बारीक कटी हुई, जिससे टेस्ट इसका बहुत लाजवाब और दोगुना हो जाएगा। इसी के साथ अदरक कसी हुई। इस रेसिपी में इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, बहुत अलग से फ्लेवर बहुत खिल के आता है, इसलिए विदाउट स्किप किए हुए इसको ज़रूर से ज़रूर डालें। थोड़ा सा ये हल्का सा रोस्ट होता है, बहुत इसको गुलाबी नहीं करना। इसी के साथ बारीक कटी हुई गाजर, मैं दो गाजर ली हूँ, बारीक चॉप कर ली हूँ और दो कुकर में उबाली हूँ। इसमें गाजर, शिमला मिर्च, मटर ये सब का टेस्ट बहुत अच्छे से आता है। अब प्याज, इसलिए इसको आप अच्छे से ही लीजिए। इसी के साथ तीन बड़े साइज़ का प्याज ली हूँ, इसको भी हल्का सा भून लूँगी। हल्का गुलाबी होने तक भूनना है, बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, सिर्फ इसका पानी हल्का सूख जाए बस। और इसी के साथ शिमला मिर्च भी डाल दी हूँ ताकि थोड़ा सा ये भी भुन जाए, हल्का लूज़ हो जाए। बहुत अच्छा महक आ रही है। और इस सारे को मैशर से, ये तीन से चार सीटी में, दो सीटी तेज़ से लगाई थी, दो सीटी सिम से लगाई थी, इतना ही मैं, क्योंकि मैं आलू को काट के नहीं छील के डाली थी, इतना में ये सब अच्छे से मैश हो जाएगा। ये हल्का गुलाबीपन हो गया है। इसी के साथ मैं टमाटर, टमाटर भी बहुत ज़रूरी है, टमाटर तीन डाली हूँ। देखते हैं pav bhaji में टमाटर, शिमला मिर्च और प्याज का फ्लेवर बहुत ही अच्छा खिल के आता है, इसलिए आप इसको अच्छे से डालें।
इसी के साथ एक रेगुलर मैं लाल मिर्ची पाउडर डाली हूँ और कुटी हुई धनिया। इसी के साथ हाफ़ टी स्पून हल्दी डाली हूँ ताकि कलर थोड़ा अच्छा लगे। आप चाहें तो आप कलर, फूड कलर भी डाल सकते हैं, रेड कलर, पर ये घर में बना रही हूँ तो उतना कोई ज़रूरी नहीं। ये कमर्शियल पर्पज़ से तो बन नहीं रहा है, घर पे ही है। टेस्ट कर अकॉर्डिंग नमक नमक मैं पहले उबालने में भी कुकर में डाली थी, बस जितना भाजी मैं भूज रही हूँ उसी के अकॉर्डिंग मैं नमक डाली हूँ। देखिए भाजी को मैश कर दी हूँ और इसी में डाल दी हूँ। बिना तवा है, बहुत अच्छे से बनता है कढ़ाई में भी, खा के वो उंगलियाँ चाटते रह जाएँगे, इतना टेस्टी बनता है। थोड़ा सा पानी ताकि बहुत थिक लग रहा था, उसी कुकर को धो के मैं डाल दी हूँ। देखिए अच्छे से मिला रही हूँ तो मिल जाता है, देखने ही से है। आप चाहे तो इसको मैसर समझ से, इसमें एम डी एच का मैं मसाला डाली हूँ, इसमें तीन बड़े स्पून डालूँगी ताकि ये pav bhaji थोड़ा ज़्यादा है, एक के जी के है। और कढ़ाई आप थोड़े चौड़े डायमीटर का लीजिएगा ताकि इसको बनाने में बहुत अच्छा लगे। छोटे से बर्तन में बनाने में चाहे तो इसको इस इसको मैसर से भी आप मैश कढ़ाई में भी कर सकते हैं। एक्चुअली मैं कुकर में ही कर दी हूँ ताकि हमको आसान हो। कुछ मसाले खड़े रहेंगे, जैसे कुछ सब्जियाँ खड़ी रही, खूब अच्छे से धनिया पत्ता डालें जितना दिल करे। धनिया पत्ता का फ्लेवर बहुत अच्छा से आता है इसमें। ये मैं फ्रेश धनिया पत्ता डाली हूँ और कुछ बचा के भी रखी हूँ, जब सर्व करूँगी उसके साथ भी डालूँगी। दो से तीन मिनट इसको अच्छे से पका ले ढक के, और ये बन गया। और मैं सर्व कर दिखाती हूँ, एक बाउल में सर्व करती हूँ। तो ये देखने से कितना अच्छा लग रहा है। आप चाहे तो और भी बारीक कर सकते हैं, पतला। और इसको हम प्याज से सजा दे रहे हैं। प्याज के अच्छा से सजा दी हूँ और धनिया पत्ता भी छिड़क दी हूँ। साथ में थोड़े से बटर मैं तवा पे सेक के दिखाती हूँ, एक ही सेक के दिखाती हूँ आपको। देखिए कितना अच्छा से बटर डाल दी हूँ तवा पे। और इसी के ऊपर pav bhaji masala भी डाल दूँगी। चाहे तो आप pav bhaji भी डाल के सेक सकते हैं, स्ट्रीट पे तो वैसे ही होता है, पर मैं pav bhaji masala डाल दी हूँ, थोड़ा बचा के रख ली थी। साथ में धनिया पत्ता और बटर को डाल दी हूँ। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। ARCHANA HIDDEN RECIPE को सपोर्ट की ज़रूरत है, आप ज़रूर से ज़रूर सपोर्ट करें। मैं आपके लिए ऐसी ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी लाया करूँगी। बस और इसको अच्छे से प्लेट में सर्व करें। देखिए देखने से कितना अच्छा लग रहा है। यम्मी और प्याज के झिल्ली के साथ इसको परोसे और साथ में नीलौंस के अचार दे, बहुत ही अच्छा टेस्टी।